नमस्कार मित्रों, आप सभी का फिर से हमारे YouTube channel Dksaini Study Point में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा आपको टाइटल और थंबनेल के माध्यम से समझ में आ रहा होगा, हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं माइक्रो टीचिंग डायरी के बारे में चर्चा करने वाला हूँ। आपको कैसे बनानी है वो बना के बताने वाला हूँ। D L Ed second year, जो भी B S T C second year में है, दो सत्र दो हज़ार बाईस तेईस में, और आप उनको डायरी बनानी है D L Ed second year में, जो भी छात्र अभी तक डायरी नहीं बनाई हो तो आप मेरी वीडियो देखकर डायरी बना सकते हो। आराम से समझाने वाला हूँ कैसे कैसे बनाना है और सबसे बढ़िया तरीका बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले जो भी हमारे चैनल पर पहली बार है, चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आपको मैं डायरी बनाना बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको दिख रहा होगा, आपको डायरी मिली होगी, तो आपको सबसे पहले पहले पेज पर आपको आपका कॉलेज का नाम और कॉलेज का एड्रेस आपको दिया होगा। ये प्रशस्ति टी कॉलेज कलेक्टर चौराहा आगरा रोड बाईपास दौसा राजस्थान की है। और फिर उसके नीचे आइकन मिलेगा, आपको लोगो मिलेगा और फिर आपको मिलेगा सूक्ष्म शिक्षण अभ्यास डायरी, डायरी का नाम मिलेगा माइक्रो टीचिंग डायरी। तो दोस्तों, मैंने और जो समालोचना डायरी थी वो मैंने डाल दी है वीडियो, आप चैनल पर जाकर देख सकते हो। तो आगे आप आगे कोष्टक मिलेगा, कोष्टक में आपको अपना ईयर लिखना है, कौन सी ईयर में हो, फर्स्ट ईयर लिख सकते हो, फर्स्ट ईयर की डायरी भी ऐसी ही बनती है, internship की डायरी जो माइक्रो टीचिंग की होती है। फिर आपको सत्र लिखना है, सत्र के बाद में दल निदेशक, आपके दल का जो निदेशक है, निर्देशक करने वाला है, उनका नाम लिखना है, सर का नाम लिखना है। फिर दल नंबर हो तो दल नंबर लिखना है, कक्षा अनुक्रमांक मतलब आपका कक्षा में रोल नंबर कितना है वो लिखना है। फिर छात्र अध्यापक या छात्र अध्यापिका का नाम, आपका नाम लिखना है, छात्र अध्यापक हो आप। अध्यापन विषय आपने कौन कौन सी विषय अध्यापन कराई है, तो इंग्लिश, गणित, हिंदी, संस्कृत, ये आपको लिखना है। शैक्षणिक योग्यता में आपको खाली छोड़ देना है। फिर आपको आगे लिखना है पाठ का स्वरूप, पाठ ये आपको लिखा मिलेगा और आपको भरना है, जैसे कौशल का नाम ये भरना है आपको, कौशल का नाम और विषय इंग्लिश प्रकरण, मतलब इंग्लिश जो विषय आप जैसे भरो आप डायरी में तो वही विषय आपको यहाँ पर अध्यापन कराना है। और कक्षा छः और कालांश सेकंड आपको ये भरना है। दिनांक कौन सी दिनांक थी, समय अवधि कितने मिनट तक आपने ये माइक्रो टीचिंग ली। तो प्रकरण है वो टीचर्स डे पर है और आपको दिख रहा होगा शिक्षक की क्रिया और छात्र क्रिया के कोष्टक सारणी बनी होगी तो उसमें आपको लिखना है what is the name of our country, तो India, what is the name of the first vice president of India, तो आपको सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो भी रिसर्च डे पर जो आपको लिखना है वो आपको लिखना कब मनाया जाता है, कौन था, किसके उपलक्ष्य पे मनाया जाता है। फिर आपको लिखना है अगला पेज में अवलोकन डायरी, अवलोकन सारणी मतलब मूल्यांकन, क्या क्या मूल्यांकन किया, तो कौशल के घटक है, तो कौशल के घटक आपको लिखना है। यूज ऑफ, आप स्क्रीनशॉट लेकर भी आप लिख सकते हो।
अगर साथ साथ बना रहे हो तो साथ साथ भी आप लिख सकते हो। तो ऐसा आपको लिखना है, आपको दिया होगा सारणी में, तो इस प्रकार से आपको लिखना है। फिर आपको हस्ताक्षर मिलेंगे दल निदेशक के, फिर रीटीच मतलब इसको ही आपको दोबारा बनाना है। तो जो शुरू शुरू में आपको बताया था वह सेम टू सेम आपको इसमें करना है। आपको दिख रहा होगा दोबारा आपको सेम टू सेम यही करना है। फिर आगे क्या आप, आपको क्या करना है, अध्यापन कौशल आधारित पाठ्य योजना, जिसमें कौशल का नाम लिखना है, उद्दीपन परिवर्तन, विषय है गणित, प्रकरण है त्रिभुज, मतलब त्रिभुज के बारे में आपको बताना है, कक्षा है सिक्स और कालांश है थर्ड, और दिनांक समय अवधि आपको पाँच से सात मिनट, क्योंकि माइक्रो टीचिंग का मतलब यही है ज़्यादा आप टाइम ले ले सकते हैं, पाँच से सात मिनट में आप समझा सकते हो। शिक्षण विधि में फिर त्रिभुज आपको क्या करना है, शिक्षक क्रिया में त्रिभुज, तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को त्रिभुज कहते हैं। त्रिभुज में तीन भुजा, तीन कोण और तीन शीर्ष होते हैं। कोण के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के, न्यून कोण, समकोण, अधिक कोण। न्यून कोण त्रिभुज प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री से कम, समकोण त्रिभुज एक कोण नब्बे डिग्री का, अधिक कोण त्रिभुज नब्बे डिग्री से एक अधिक कोण। भुजा के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं, समबाहु, समद्विबाहु और विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। फिर छात्र क्रिया में आपको लिखना है, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे और महत्वपूर्ण बिंदुओं को समझेंगे। फिर उद्दीपन परिवर्तन, क्योंकि टॉपिक का नाम कौशल का नाम है, तो इसमें लिखना है हाव भाव द्वारा, आरोह अवरोह द्वारा और अंतःक्रिया परिवर्तन, मौखिक बदलाव। आपको ये लिखना है उद्दीपन परिवर्तन में आपको क्या देखने को मिला। और संकेत से बैठाना, संकेत से बैठाना। और फिर आगे लिखना है आपको अवलोकन सारणी में, मूल्यांकन सूची में कौशल का घटक, जिसमें लिखना है पहला पॉइंट उपयुक्त क्रिया का प्रयोग, दूसरा पॉइंट में लिखना है शरीर संचालन, तीसरे पॉइंट में लिखना है हाव भाव, चौथे पॉइंट में लिखना है आवाज़ में उतार चढ़ाव, पांचवें पॉइंट में लिखना है अंतःक्रिया में परिवर्तन, छठे पॉइंट में लिखना है विराम प्रयोग। फिर आगे आपको क्या करना है, जैसे हस्ताक्षर सहपाठी पर्यवेक्षक के बीच में लिख रखा है, पहला पॉइंट में उपयुक्त क्रिया का प्रयोग, दूसरे में हाव भाव सही रहे, हस्ताक्षर दल निदेशक के हो गए। अध्यापन अगला है अध्यापन कौशल आधारित पाठ्य योजना है, जिसमें कौशल का नाम है उद्दीपन परिवर्तन, विषय है गणित, त्रिभुज वही सेम टू सेम दर्शाना है आपको, जैसे पिछले उसमें किया था, आपको इसमें रंग चेंज कर देना है, त्रिभुज वाले जो बैकग्राउंड है उसको चेंज कर देना है और वही सेम टू सेम आपको लिखना है। फिर अवलोकन सारणी में भी सेम टू सेम वही लिखना है, क्योंकि माइक्रो टीचिंग है। फिर आपको अगले उसमें लिखना है पेज में अध्यापन कौशल आधारित पाठ्य योजना में कौशल का नाम है दृष्टांत, कौशल का नाम है दृष्टांत, कक्षा है वही सिक्स, कालांश है सेकंड, विषय है हिंदी, प्रकरण है समास, जिसमें सबसे पहले जैसे दो विषय आपने कर दी, गणित पढ़ा दिया आपने, आपने इंग्लिश पढ़ा दी, अब हिंदी की नंबर आता है, जिसमें शिक्षक क्रिया में विकासात्मक प्रश्न में आते हैं। पहला प्रश्न, बच्चों हम पढ़ने कहाँ जाते हैं, तो छात्र क्रिया होती है विद्यालय।
विद्यालय में हमें कौन पढ़ाते हैं? तो छात्र बोलते हैं शिक्षक। शिक्षक शिक्षक हमें कौन कौन से विषय पढ़ाते हैं? तो वो हिंदी और गणित। अगले पॉइंट में, चौथे नंबर के पॉइंट में, हिंदी में समास के बारे में आप क्या समझते हैं? तो संभावित। फिर उदाहरणों का प्रयोग में लिखना है छात्रों की बोधगम्यता की जांच उदाहरणों का प्रयोग में। फिर आगे लिखना है छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे और समझेंगे। फिर परिभाषा आती है कि दो या दो से अधिक शब्द मिलकर एक नए शब्द का निर्माण करते हैं, वो द्वंद्व समास, कर्मधारय समास कहलाता है। और फिर साथ उदाहरण में लिखना है अगले सारणी में शाब्दिक उदाहरणों का प्रयोग। फिर पहला उदाहरण में लिखना है माता पिता बराबर द्वंद्व समास, नील कमल कर्मधारय समास। मतलब दोनों समासों के एक एक उदाहरण आपको प्रकट करने हैं। अगला है उदाहरण यथाशक्ति अव्ययभाव समास, विद्यालय में तत्पुरुष समास, जिसमें लिखना है हाँ सिर हिलाकर, हाँ सिर हिलाकर, मतलब आपको जो आता है उसमें हाँ सिर हिलाकर। और फिर लिखना है शाब्दिक उदाहरणों का प्रयोग और अशाब्दिक उदाहरणों का प्रयोग। फिर आगे की डायरी में लिखना है जो वही उदाहरण के लिए उपयुक्त विधि का चयन, दृष्टांतों की उपयुक्त संसक, रोचकता उत्पन्न करने वाले उदाहरण, छात्रों के उत्तरों से उनके बोध की जानकारी। फिर आगे लिखना है कौशल का नाम है उदाहरण दृष्टांत, विषय है हिंदी, प्रकरण है समास, कक्षा है सिक्स, कालांश सेकंड। आपको जो कालांश लेना है वही लिखना है, आप जरूर नहीं है कि मैं जो बता रहा हूँ वही कालांश लो, क्योंकि दोस्तों आपको कक्षा में भेजेंगे कि ऐसे कालांश में, मतलब तीसरे में भेजे, चौथे में भेजे, पहले में भेजे, तो आपको वो लिखना है। कौन सी कक्षा देते हैं तो वो लिखना है, कौन सी दिनांक थी वो लिखना है, समय अवधि कितने मिनट तक आपने बोला या कक्षा ली। फिर आपको क्या करना है, शिक्षक क्रिया में समास लिखना है। इसका शाब्दिक अर्थ होता है छोटा रूप। दो या दो से अधिक शब्द मिलकर एक नए शब्द का निर्माण करते हैं। समास छह प्रकार के होते हैं। पहला उदाहरण माता पिता, माता और पिता, द्वंद्व समास, नील कमल, नीला है जो कमल, कर्मधारय समास। और अन्य उदाहरण में महापुरुष, यथाशक्ति, शक्ति के अनुसार, अव्ययभाव, विद्यालय, पीताम्बर, आप लिख सकते हैं विद्यालय के लिए आलय, तत्पुरुष उदाहरण पीताम्बर। फिर छात्र क्रिया में लिखना है विद्यालय, शिक्षक, हिंदी, गणित, संभावित, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे समझेंगे। मतलब है जैसे आपको बता रहा हूँ मैं कि छोटा रूप विद्यालय है, फिर शिक्षक, फिर लिखना है हिंदी गणित, संभावित, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे समझेंगे। फिर उदाहरणों का प्रयोग में लिखना है छात्रों की बोधगम्यता की जांच, मतलब जो पिछले में लिखा था अपने पेज में वही लिखना है, अशाब्दिक शब्दों का प्रयोग। फिर लिखना है वही सेम टू सेम आपको एक उतार देना है। फिर आगे लिखना है आपको उदाहरण दृष्टांत, वही सेम टू सेम आपको यहाँ पर उतार देना है। जैसे आपको दिख रहा होगा, आप स्क्रीनशॉट लेकर भी वो कर सकते हो। जैसे बच्चों में पढ़ने का जाते हैं, विद्यालय में मैं कौन पढ़ाते हैं, वही जैसे मैंने पिछले बताया थे वो वैसे के वैसे करना है। फिर निष्कर्ष निष्कर्ष में लिखना है बच्चों आज हमने समास के बारे में अध्ययन किया। फिर अवलोकन सारणी के में लिखना है पहला उदाहरण में सरलता, दूसरा है उदाहरणों के लिए उपयुक्त विधि का चयन, तीसरा है दृष्टांतों की उपयुक्त संज्ञा, चौथा है रोचकता उत्पन्न करने वाले उदाहरण।
अगला है शिक्षणकम, जिसमें कौशल का नाम है व्याख्यान कौशल, विषय संस्कृतम, प्रकरण है संधि, दिनांक ये है, समय अवधि पाँच से सात मिनट, कक्षा है सिक्स, कालांश है दूसरा। इसमें व्याख्यान में लिखना है वर्णानाम मेलनम संधि कथयते, संधि त्रिप्रकार भवति, मतलब वर्णों के मेल को संधि कहते हैं और तीन तीन प्रकार के होते हैं। और छात्र की क्रिया है संभावित और श्याम पट की क्रिया है राकेश, जैसे राकेश गुण संधि। फिर जैसे स्वर है व्यंजन च विसर्ग है, स्वर संधि पंच प्रकारम भवति, मतलब तीन प्रकार तो हो गए स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। स्वर संधि पांच प्रकार की होती है, दीर्घ है, गुण है, वृद्धि, यण च अयादि, मतलब दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि संधि। इसमें राकस्य गुणा संधि भवति, राकेश में गुण संधि होती है, मतलब संधि संभावित में जो उदाहरण मैंने आपको श्याम पट्टे में बताया इसमें गुण संधि है। और विद्यालयम दीर्घम संधि भवति, विद्यालय में दीर्घ संधि है। स्वागतम यण संधि है इसमें, स्वागतम यण संधि भवति, मतलब विद्यालय विद्या प्लस आलय दीर्घ संधि, स्वागतम में सु प्लस आगतम यण संधि। फिर आगे बात करते हैं अवलोकन सारणी में आपको पहले जो पॉइंट में लिखना है वो लिखना है विन्यास है प्रेरणा, दूसरे में लिखना है वाणी की विविधता, जिसमें गलत है विविधता आना चाहिए, जिसमें व्याख्यान में वाणी की का प्रयोग करें, विचार व्यक्त करने की क्षमता। चौथे पॉइंट में लिखना है अंतःक्रिया परिवर्तन, पांचवें में लिखना है व्याख्यान समापन, जिसमें रिटीच आपको लिखना है। फिर आपको वही जो रिटीच का मतलब आपको वही उतार देना है और निष्कर्ष लिखना है। आपको मैं बता दूं, आपको निष्कर्ष में आपको लिखना है बच्चों आज हमने संधि के बारे में अध्ययन किया। फिर अगले में वही लिखना है। फिर अगला है व्याख्यान कौशल, कौशल का नाम व्याख्यान कौशल, विषय संस्कृत, प्रकरण संधि, वही लिखना है सेम टू सेम। और फिर आपको अगले आ जाना है, कौशल का नाम है वो है पुनर्लंबन, पुनर्बलन, विषय सामाजिक विज्ञान, प्रकरण है ना राजस्थान के प्रतीक, वही क्लास सिक्स कालांश दूसरा। विषय वस्तु में लिखना है शिक्षक क्रिया में राजस्थान में तैंतीस जिले हैं। राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी है जिसको उन्नीस सौ तिरासी में दर्जा मिला। राजस्थान का राज्य पक्षी रोहिड़ा है। राजस्थान का राज्य पशु चिंकारा कहलाता है। जिसमें छात्र क्रिया में लिखना है राजस्थान में तैंतीस जिले हैं तो तैंतीस, और राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी है, इसमें कमल, फिर रोहिड़ा, और फिर राजस्थान का राज्य पुष्प रोहिड़ा है, हाँ। राजस्थान का राज्य पुष्प चिंकारा कहलाता है, नहीं। राजस्थान का राज्य पक्षी घोड़ा कहलाता है, हाँ। और फिर पुनर् पुनर्बलन में लिखना है शाबाश गलत है, कमल गलत है, रोहिड़ा सही है, हाँ। अशाब्दिक गर्दन हिलाकर नहीं।
गलत है। हाँ, पीठ थपथपा कर। फिर इसमें लिखना है मूल्यांकन में मौखिक स्वीकृति, हाव भाव स्वीकृति, समीपतया, पीठ थपथपाना, विद्यार्थी का उत्साहवर्धन, जिसमें सर ने लिख रखा है कक्षा को अनुशासित रखे, लेख सुधारे, कौशल्य को विविध प्रारूप में ही बनाए, पुनः शिक्षण करें, मतलब पुनः शिक्षण करें मतलब पुनः इसको दोबारा आप उतारिए। तो आपको आपको दिख रहा होगा दोबारा उसने उतार रखे हैं जिसने आपने बना रखी है, तो आपको भी दोबारा बना सकते हो आप। निष्कर्ष लिख रखा है आज हमने राजस्थान के प्रतीक के बारे में अध्ययन किया। फिर आगे की है अवलोकन सारणी, मौखिक स्वीकृति, हाव भाव स्वीकृति, वही सेम टू सेम है इसमें, क्योंकि रीटीच क्या कहा था आपको। फिर लिखना है आगे में कौशल का नाम, पुनर्बलन, विषय सामाजिक विज्ञान, प्रकरण राजस्थान के प्रतीक, वही सेम टू सेम आपको बढ़िया राइटिंग में आपको उतारना है। फिर मूल्यांकन में भी वही लिखना है। फिर ए प्लस जैसे आपको वहाँ पर ग्रेडिंग मिलेगी। इसमें मौखिक स्वीकृति, हाव भाव स्वीकृति, समीपता, पीठ थपथपाना, विद्यार्थी का उत्साहवर्धन। मतलब इसमें मैंने आपको डायरी बताया, उसमें रीटीच मतलब दोबारा आपको जैसे दो पन्ने आपने एक टॉपिक के बना दिए तो दो दो पन्ने और बनाने होंगे, आपको रीटीच करना होगा। इसमें लिख रखा है effective hand writing, good confident to daily class, तो ए प्लस यहाँ पर दे रहा है, हस्ताक्षर दल निदेशक के दिया हुआ है। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा मतलब है मूल्यांकन में बहुत अच्छा सामान्य ये लिख रखा है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने जो माइक्रो टीचिंग की डायरी कैसे बनाते हैं, माइक्रो टीचिंग डायरी वो बताई मैंने। डी एल एड में जो सेकेंड ईयर में छात्र छात्राएँ हैं वो आप इस वीडियो को देखकर बना सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो कैसी लगी वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसी कई वीडियो मिलती रहती है, आगे भी आपको मिलती रहेगी। चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, अगले वीडियो में मिलेंगे एक नए टॉपिक लेके, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।